नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुराग मिश्रा, आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक बार फिर स्वागत करता हूं। साथियों, हमने जो बात करने वाले हैं वो है आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी या कहें विश्व का भूगोल का चैप्टर नंबर 49 के बारे में। और ये जो चैप्टर नंबर 49 जो है वो होगा स्थल अवरुद्ध देश। बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में इससे जुड़ा हुआ प्रश्न अगर आता है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इस कारण ये आपका जो है इंपॉर्टेंस कुछ ज़्यादा ही रखता है। तो इसके बारे में हम बहुत अच्छे से समझेंगे और क्लियर करेंगे कि ये जो लैंड लॉक्ड कंट्री होते हैं या स्थल अवरुद्ध देश होते हैं ये क्या होते हैं, किन को कहा जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम एक नज़र डाल देते हैं कि कैसे कैसे कौन कौन से देश हैं, उस कौन कौन से महाद्वीप हैं, उसके हम स्थल अवरुद्ध देशों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात ये करेंगे कि ये स्थल अवरुद्ध जो होता है इसका मतलब क्या होता है, यानी कि लैंड लॉक्ड का मतलब क्या होता है, उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। उसके बाद एशिया में कुल तेरह देश हैं जो कि लैंड लॉक्ड कंट्री हैं या कहें स्थल अवरुद्ध देश हैं। यूरोप में सत्रह देश हैं जो कि आपके लैंड लॉक्ड कंट्री हैं, यानी कि आपका स्थल अवरुद्ध देश हैं। अफ्रीका में कुल सोलह देश हैं जो कि स्थल अवरुद्ध देश हैं और दक्षिण अमेरिका में मात्र दो देश हैं जो कि स्थल अवरुद्ध हैं। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर कुछ बात करने वाले हैं स्थल अवरुद्ध देशों के बारे में, यानी कि लैंड लॉक्ड कंट्री के बारे में। लैंड लॉक्ड मतलब स्थल अवरुद्ध अलग से मैंने इसलिए बताया कि सभी देशों के एक बार में कवर हो जाए, कंफ्यूजन पैदा ना हो, क्योंकि मैंने बताया सबके बारे में, मैंने पढ़ाया है हर चीज़ के बारे में, चाहे वो नदियाँ हों किसी भी देश की, किसी भी महाद्वीप की, चाहे वो पठार हो किसी भी महाद्वीप की, किसी भी देश के, चाहे फिर वो मरुस्थल हो, कुछ भी हो, सबके बारे में मैंने अलग से बताया है। इसलिए ये महाद्वीप जो मैंने पढ़ाए हैं उसमें एक केवल बेस आप लोगों के लिए तैयार किया है। जो आप महाद्वीप को आंखें बंद करें तो उंगली रखें कि इस तरफ ये है, फिर आपका ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा, फिर यहाँ पर अफ्रीका हो जाएगा, फिर यूरोप हो जाएगा, फिर आंखें बंद करेंगे तो यहाँ पर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, फिर सबसे नीचे आएंगे तो अंटार्कटिका महाद्वीप। तो आंखें बंद करके भी आप मैप पर रखकर बता सकते हैं कि कौन सा महाद्वीप कहाँ पर स्थित है। तो चलिए समझते हैं स्थल अवरुद्ध देश या लैंड लॉक्ड कंट्रीज। चलिए देखते हैं, एक एक करके देखेंगे सभी महाद्वीपों के। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एशिया महाद्वीप की, जो कि प्रमुख है, उन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। एशिया महाद्वीप के सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला देश जो है वो है लाओस। इतना ज़्यादा पूछा जाता है कि जब भी मैं पुराने पेपर देखता हूँ तो लाओस तो होता ही होता है, कहीं पर हो ना हो लाओस तो होना ही होना होता है उसमें। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं लाओस की। तो लाओस जो है ये स्थल अवरुद्ध देश है। किन किन देशों से घिरा हुआ है ये पूछा जाता है, किन किन देशों से, किन किन देशों से ये सीमाएं बनाता है। तो आपका चीन से ये सीमा लगा रहा है, वियतनाम से घिरा हुआ है, कंबोडिया से भी है, थाईलैंड और म्यांमार। तो म्यांमार अगर इस तरह से देखें, म्यांमार, चीन और वियतनाम, यहाँ पर अगर राजधानी की वैसे ज़रूरत नहीं है, ठीक है, और आपका कंबोडिया और ये थाईलैंड, इनकी वैसे राजधानी भी बहुत ज़रूरी है। म्यांमार की जो राजधानी है नेपियदा है, वियतनाम की राजधानी हनोई है, और आपका थाईलैंड की जो राजधानी है बैंकॉक है, कंबोडिया की पेन है, नाम पेन है, ठीक है। चलिए दूसरा देश देखते हैं, नेपाल। नेपाल जो है आपका किन किन देशों से सीमा बनाता है, तो आइए देख लेते हैं। ये भी एक लैंडलॉक कंट्री है या कहीं स्थल अवरुद्ध देश है। तो चीन से तो मिला बना ही बना रहा है आपका, थिम्पू यानी कि भूटान से नहीं बना रहा है, ये ध्यान रखना, भूटान से सीमा नहीं बना रहा है, भारत से सीमा बना रहा है, तो भारत और चीन से यह सीमा बना रहा है। चलिए कजाकिस्तान के बारे में बात की जाए तो कजाकिस्तान भी एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। अब ये कहेंगे कजाकिस्तान का कैस्पियन सागर से मिलती है, तो लैंड लॉक्ड मतलब सा ऐसा देश या ऐसा क्षेत्र जो कि महासागरों से जिसका सीमा नहीं बनाता, क्योंकि जो कैस्पियन सागर है वो कोई महासागर नहीं है, ना ही वो कोई सागर है, वो एक झील है, ठीक है। तो चलिए कौन कौन देशों से सीमा बना रहा है कजाकिस्तान, आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ एशिया का। आपका यहाँ पर देख सकते हैं आपका कजाकिस्तान जो है आपका रूस से, रूस से घिरा हुआ है, ठीक है, रूस से घिरा हुआ है, और आपका यहाँ से चीन से सीमा बनाता है, आपका उज्बेकिस्तान से सीमा बनाता है और तुर्कमेनिस्तान से सीमा बना रहा है, ठीक है। चलिए और नेक्स्ट देखते हैं भूटान के बारे में। तो भूटान भी एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। भूटान किन किन देशों से सीमा बना रहा है, तो भारत और चीन से सीमा बनाता है। आप कहेंगे बांग्लादेश से, तो बांग्लादेश से यह सीमा नहीं बनाता, यानी बांग्लादेश से सीमा साझा नहीं करता। भूटान की राजधानी थिम्पू है, ठीक है। चलिए अफगानिस्तान के बारे में बात करें तो अफगानिस्तान भी जो आपका यहाँ पर कुछ देश हैं जैसे कि आपका उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, कब्रिस्तान, अफगानिस्तान, इस पाकिस्तान, इस तरह से कुछ प्रमुख देश हैं। तो उनमें आपका जो ये अफगानिस्तान है ये भी आपका लैंड लॉक्ड कंट्री है, या कहें स्थल स्थल अवरुद्ध देश है। किन किन देशों से सीमा बना रहा है? भारत से तो बना ही रहा है, जो कि आपका भारत से किससे बना रहा है? पाक अधिकृत कश्मीर से, यानी पीओके से सीमा बना रहा है, यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से बना रहा है, प्रत्यक्ष रूप से नहीं बना रहा है। पाकिस्तान से सीमा बना रहा है, ईरान से, आपका तजाकिस्तान से, ठीक, तुर्कमेनिस्तान से और उज्बेकिस्तान से, ठीक है। चलिए अजरबैजान के बारे में बात करें, अजरबैजान किस किस देश से सीमा बनाता है, तो अजरबैजान के बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पर अजरबैजान का जो प्रमुख क्षेत्र है इसको हम कहते हैं बाकू, जो कि अजरबैजान की राजधानी भी है। तो अजरबैजान से राजधानी बनाने वाली जो है, सबसे पहले तो यहाँ पर रूस देख लेंगे, इसके बाद है जॉर्जिया, ठीक है, और यहाँ पर एक देश है जिसको हम कहते हैं अर्मेनिया, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बात करते हैं, इसी में एक देश है उसको कहते हैं उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान को भी देख लेते हैं। लैंड लॉक्ड कंट्री है उज्बेकिस्तान, आपका कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, ठीक है, और किर्गिस्तान से सीमा साझा करता है, अफगानिस्तान से भी करता है हल्की सी। चलिए उज्बेकिस्तान किर्गिस्तान के बारे में बात करें तो किर्गिस्तान जो है वो आपका चीन से सीमा साझा कर रहा है, कजाकिस्तान से घिरा हुआ है, तजाकिस्तान से घिरा हुआ है और उज्बेकिस्तान से भी घिरा हुआ है। इसके बाद मंगोलिया के बारे में बात की जाए तो मंगोलिया भी आपका स्थल अवरुद्ध देश है। मंगोलिया जो घिरा हुआ है आपका चीन और यहाँ पर है यूरोप, वो, वो, रूस, ठीक है। तजाकिस्तान के बारे में बात की जाए तो तजाकिस्तान भी आपका लैंडलॉक्ड कंट्री है, आपका तजाकिस्तान आपका चीन से और आपका अफगानिस्तान से और उज्बेकिस्तान से और किर्गिस्तान से भी सीमा साझा करता है। इसके बाद तुर्कमेनिस्तान के बारे में बात की जाए तो तुर्कमेनिस्तान आपका यहाँ पर देखेंगे ईरान से सीमा साझा कर रहा है और आपका उज्बेकिस्तान से और अफगानिस्तान से सीधा सीमा साझा करता है, ठीक है। इसके बाद पश्चिमी तट के बारे में बात करें, पश्चिमी तट या वेस्ट बैंक एक देश है जिसका नाम है फिलिस्तीन भी हम इसको कहते हैं। इसकी कोई सीमा नहीं है क्योंकि ये इसमें इस देश के रहने वाले जो लोग थे वो बेघर हो गए थे, यानी कि यहाँ का झगड़ा चलता है इजराइल वाले क्षेत्र से और ये सीरिया वाले क्षेत्र से, यहाँ पर मारा मारा मारपीट होती रहती है आपस में। तो ये बेचारा ऐसा देश, इसको हम शायद जहाँ तक अंदाज इसको कहते हैं विदाउट लैंड कंट्री, यानी कि देश तो है लेकिन इसका कोई अपना खुद की जमीन नहीं है, बेचारे घर से बेघर हो गए हैं। इसके बाद एक और बात कर ली जाए, ना ना नारगोना कराबाख, नारगोना कराबाख जो है अजरबैजान के अंदर ही एक देश बना दिया है छोटा सा। तो जिस तरह से वो भारत देश को तोड़ने की जब बात करते हैं उसी तरह से अजरबैजान में कुछ कीड़े पैदा हुए। अजरबैजान में जब कुछ कीड़े पैदा हुए तो उनने क्या कर दिया, अजरबैजान के अंदर ही खोखला कर दिया, छेद कर दिया। तो वहां पर अजरबैजान के अंदर ही एक देश बना दिया जिसको हम कहते हैं नारगोनो कराबाख, ठीक है। तो ये भी एक स्थल अवरुद्ध देश बोला जाएगा। वैसे ये मैप पर नहीं दिखता है, बस आप अजरबैजान देखेंगे तो अजरबैजान में आपको दिख जाएगा। चलिए दूसरा देखते हैं, यूरोप में कुल सत्रह देश जो हैं आपके स्थल अवरुद्ध देश हैं, जिनमें आपको समझना होगा एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं हंगरी। हंगरी मतलब भूखा, भूखा देश है ये, हिंदी में कन्वर्ट नहीं करेंगे, हिंदी नहीं करेंगे, लोग कन्वर्ट कर देते हैं ना भूखा, इस तरह से भूखा देश नहीं है ये, इसका नाम है हंगरी सिर्फ। चलिए समझते हैं भूखा देश मतलब हंगरी, हंगरी देश। राजधानी के बारे में बात करते हैं, दो बुडापेस्ट, सॉरी बुडापेस्ट नहीं, बुडापेस्ट इसकी राजधानी है। किन किन देशों से ये सीमा साझा करता है? यूक्रेन से, रोमानिया से, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड से, ठीक है, बेलग्रेड सर्बिया से करता है, और आपका क्रोएशिया से सीमा साझा करता है, स्लोवाकिया से करता है, और ऑस्ट्रिया से, और स्लो ऑस्ट्रेलिया स्लोवेनिया से, ये प्रमुख देश हैं, इससे सीमा साझा करते हैं। वेटिकन सिटी जो है आपका इटली के अंदर ही, रोम जो राजधानी है उसके अंदर ही है, तो ये भी एक स्थल अवरुद्ध देश बोला जाएगा। बेलारूस के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पर बेलारूस, यहाँ पर आप देख सकते हैं बेलारूस, तो कहाँ है बेटा बेलारूस, आजा आजा बेटा, शर्मा रहा है ये बेलारूस थोड़ा सा, तो शर्मीला लग रहा है मुझे बेलारूस। आइए, हाँ ये मिल गया। बेलारूस की पहले राजधानी बता दूं, बेलारूस की जो राजधानी है मिन्स्क है, मिन्स्क, ठीक। मिन्स्क जो है तो वैसे मिंट याद रख सकते हैं, मिन्स्क, ठीक। तो इसकी जो राजधानी है मिन्स्क है। किन किन देशों से सीमा साझा कर रहा है? आपका रूस से, यूक्रेन से, पोलैंड से, आपका लिथुआनिया से, और यहाँ पर देखेंगे लातविया से। लातविया की राजधानी रीगा है, लिथुआनिया की राजधानी विल्नस है, ठीक है, विल्नस है आपका। जो यहाँ पर देखेंगे पोलैंड की राजधानी जो वार्सा है और यूक्रेन की राजधानी क्रीब है, और ठीक है। चलिए मैसेडोनिया देख लेते हैं। मैसेडोनिया भी एक स्थल अवरुद्ध देश है। मैसेडोनिया कहाँ है, आइए मैं आप लोगों को मैसेडोनिया दिखा देता हूँ। मैसेडोनिया नहीं शर्मा रहा है, ये तुरंत मिलने वाला है। ये है आपका केसोबो जो कोसोवो जो देश है उसके ठीक नीचे मैसेडोनिया दिख जाएगा। इसके कौन कौन सी सीमा कर साझा कर रहे हैं? बुल्गारिया, आपका अल्बानिया, कोसोवो और ग्रीस, ठीक है, इन देशों से घिरा हुआ है। इसके बाद बात करते हैं सर्बिया। सर्बिया में मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको एक देश दिख जाएगा, ये है सर्बिया। सर्बिया आपका रोमानिया से घिरा हुआ है। सर्बिया की राजधानी भी बेलग्रेड है, रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट है, ठीक है। तो आपका रोमानिया, बुल्गारिया, कोसोबा, कोसोवो और यहाँ पर है माउंटेन मोंटेनिग्रो और बोस्निया हर्जेगोविना और हंगरी, इसकी यहाँ पर हंगरी से ये घिरा हुआ है, ठीक है। चलिए ऑस्ट्रिया के बारे में बात कर लेते हैं, मालदोवा के बारे में बात करते हैं। मालदोवा कहाँ है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। मालदोवा बेटा आजा, चलिए आ गया मालदोवा। मालदोवा आपका यूक्रेन और आपका रोमानिया से घिरा हुआ है। मालदोवा की राजधानी है चिसनाउ, ठीक। आपका ऑस्ट्रिया के बारे में बात कर लेते हैं। ऑस्ट्रिया किन किन क्षेत्रों से घिरा हुआ है, किन किन देशों से? ऑस्ट्रिया जो है चेक गणराज्य से घिरा हुआ है, स्लोवाकिया से घिरा हुआ है, स्लोवेनिया से घिरा हुआ है और स्विट्जरलैंड से घिरा हुआ है और कुछ भाग जर्मनी से भी घिरा हुआ है। जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, चेक गणराज्य की राजधानी प्राग है, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है और यहाँ पर स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है, ठीक। चलिए अर्मेनिया के बारे में बात कर लेते तो अर्मेनिया भी एक स्थल अवरुद्ध देश है, ठीक है। इसके बाद चेक गणराज्य के बारे में बात कर लेते हैं। चेक गणराज्य थोड़ा जरूरी है, इसको हल्का देख लेते हैं। चेक गणराज्य को मैं जूम कर देता हूँ। यहाँ पर चेक गणराज्य की राजधानी प्राग है, पोलैंड, स्लोवाकिया, ऑस्ट्रिया और यहाँ पर देखेंगे जर्मनी से ये देश घिरा हुआ है। चलिए अंडोरा के बारे में बात कर लेते हैं। अंडोरा भी एक स्थल अवरुद्ध देश है। इसके बाद स्विट्जरलैंड के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट है। स्विट्जरलैंड आपका जर्मनी से सीमा साझा करता है, फ्रांस से है, इटली से करता है और ऑस्ट्रिया से सीमा साझा करता है। लग्जमबर्ग की बात की जाए तो लग्जमबर्ग मैंने आपको बताया था, यहाँ पर कुछ देश हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। यह है आपका नीदरलैंड, नीदरलैंड के बाद बेल्जियम, बेल्जियम के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लग्जमबर्ग। लग्जमबर्ग की राजधानी से आपका लग्जमबर्ग सिटी है। आपका स्लोवाकिया जो है वो भी एक स्थल अवरुद्ध देश है। स्लोवाकिया जो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, स्लोवाकिया यहाँ पर दिख रहा है। पोलैंड इसके उत्तर में है, इसके पूर्व में यूक्रेन है, यहाँ पर दिखेगा आपका हंगरी और ये ऑस्ट्रिया दिख जाएगा आपको, ठीक है। इसके बाद सैन मरानियो, सैन मारिनो जिसको हमें यहाँ पर जरूरत नहीं है, बस हम यहाँ पर ये देख लेंगे कि ये एक स्थल अवरुद्ध देश है। इसके बाद बात करते हैं अफ्रीका में कुल सोलह देश हैं जो कि स्थल अवरुद्ध देश हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्विट्जरलैंड, ठीक है। स्वीजी स्विट्जरलैंड अलग है और स्विट्जरलैंड अलग है, ठीक है। इसको हम सूजीलैंड भी पढ़ सकते हैं अगर सहूलियत के लिए, जो हमें कंफ्यूजन पैदा ना करे तो स्विट्जरलैंड, ठीक। चलिए स्विट्जरलैंड को हम बाद में देखेंगे, पहले हम देखते हैं जाम्बिया। जाम्बिया कहाँ पर है, आइए मैं दिखा देता हूँ। जाम्बिया, इसको हम उत्तरी रोडेशिया भी कह देते हैं। किसको? जाम्बिया। कहाँ पर ये जाम्बिया। जाम्बिया की राजधानी क्या है?
लुसाका राजधानी। कौन कौन से देशों से घिरा हुआ है आपका? मोजाम्बिक से, मालावी से, तंजानिया से और कांगो गणराज्य प्रजातांत्रिक से, अंगोला से और बोत्सवाना से घिरा हुआ है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर दूसरा जो देश है उसको हम कहते हैं बुर्किना फासो। बुर्किना फासो को हम अपर वोल्टा भी कहते हैं। अब बुर्किना फासो कहाँ है, आइए मैं देख लेता हूँ। बुर्किना फासो ठीक ऊपर में चले जाएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा बुर्किना फासो या फांसो। ठीक ठीक है, इसके कौन कौन से देशों से घिरा हुआ है? नाइजर, माली, कोस्ट दे आइवरी या आइवरी कोस्ट, और यहाँ पर घाने घाना से भी घिरा हुआ है। यहाँ पर एक देश दिखेगा टोगो से भी घिरा हुआ है। ठीक है, चलिए इसके बाद बात कर रहे हैं रवांडा के बारे में। तो रवांडा जो है आपका, मैं जूम कर देता हूँ बेटा, रवांडा युगांडा के ठीक नीचे होना चाहिए रवांडा। यहाँ पर आपको एक देश दिखेगा रवांडा। रवांडा जो है जरूरत नहीं है किन किन देशों से घिरा हुआ है। चलिए छोटा सा देश लिए। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर तीसरा चौथा जो देश है बुरुंडी। अब बुरुंडी भैया कहाँ है? बुरुंडी आपको दिखेगा यहाँ पर रवांडा के ठीक नीचे बुरुंडी दिखेगा। ये भी एक स्थल अवरुद्ध देश है, तंजानिया और कांगो प्रजातांत्रिक से सीमा साझा करता है। इसके बाद माली की बात करें तो माली यहाँ पर ऊपर आ जाएगा। माली भी एक स्थल अवरुद्ध देश है। स्थल अवरुद्ध देश में आप लोगों को बता चुका हूं, ऐसे देश जिनकी सीमा किससे न लगती हो, वो क्या बोलते हैं, समुद्र तट से न टच करती हो। चलिए तो देख लेते हैं माली किन किन देशों से सीमा साझा करता है। Algeria, Niger, Burkina Faso. Mali की जो राजधानी है बमाको है। बमाको यानी कि जब गांव में कहते हैं धमाको तो उसी का उल्टा कर दो बमाको, क्योंकि बम से धमाका होता है। ठीक है, चलिए मॉरिटानिया से भी ये सीमा साझा करता है, सेनेगल से भी ये सीमा साझा करता है। इसके बाद देखते हैं मलावी के बारे में मैंने बता दिया है। मलावी जो है यहाँ पर देखेंगे आपको एक उत्तर से दक्षिण की ओर ये फैला हुआ देश है। मलावी जो है आपका जाम्बिया, तंजानिया और मोजाम्बिक से घिरा हुआ देश है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं बोत्सवाना। बोत्सवाना आपको यहाँ पर देख सकते हैं, बोत्सवाना दक्षिण अफ्रीका के उत्तर में। बोत्सवाना जो राजधानी है तो गैरो गैबोरोन है। ठीक है, कौन कौन से देशों से घिरा हुआ है? जिम्बाब्वे, नामीबिया और दक्षिणी अफ्रीका और जाम्बिया। ठीक है, जाम्बिया से घिरा हुआ है। चलिए लेस बोत्सवाना के बाद लेसोथो के बारे में बात करते हैं। लेसोथो मैंने बताया था अफ्रीका महाद्वीप के आ, का एक देश है, उसको कहते हैं क्या बोलते हैं उसको, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका के अंदर ही एक, जिस तरह से अजरबैजान मैंने बताया था अजरबैजान के अंदर एक देश बन गया, उसी तरह दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप के वो दक्षिण अफ्रीका में भी एक देश बन गया है जिसको हम क्या कहते हैं, लेसोथो कहते हैं। लेसोथो। उसके बाद ठीक ऊपर बढ़ेंगे तो अफ्रीका महाद्वीप में एक और देश है जिसको हम कहते हैं स्वाजीलैंड या स्विजीलैंड। ठीक, स्विट्जरलैंड नहीं है, स्वाजीलैंड, जो कि आपका मोजाम्बिक और यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप से घिरा हुआ है, जो कि ये दक्षिण अफ्रीका में से ही एक, जैसे कुकुरमुत्ता देखा है ना आपने कि कुकुरमुत्ता कहीं पर निकला था, उसी तरह से कुकुरमुत्ता की तरह ये दक्षिण अफ्रीका में दो देश पैदा हो गए थे। चलिए बात करते हैं, तो मैंने क्या बताया, युगांडा जो है, बुरुंडी, रवांडा और युगांडा तीसरे नंबर पर है, केन्या, कांगो गणराज्य, रवांडा और आपका दक्षिणी सूडान से घिरा हुआ है। इसके बाद बात करते हैं नाइजर के बारे में। नाइजर आपका यहाँ पर है। नाइजर जो है एक स्थल अवरुद्ध देश है। अल्जीरिया, लीबिया, चाड और नाइजीरिया और बुर्किना फांसो से घिरा हुआ है। यहाँ पर बेनिन से भी घिरा हुआ है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं जिम्बाब्वे के बारे में। जिम्बाब्वे आप नीचे चले आएंगे तो जिम्बाब्वे आपका मोजाम्बिक, जाम्बिया और बोत्सवाना और दक्षिण अफ्रीका से घिरा हुआ देश है। और केंद्रीय अफ्रीका गणराज्य के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर केंद्रीय अफ्रीका गणराज्य जो है आप देख सकते हैं, मध्य अफ्रीकन गणराज्य जो कि बांगुई इसकी राजधानी है। किन किन देशों से घिरा हुआ है? दक्षिणी सूडान से, कांगो प्रजातंत्र से, कांगो से, कैमरून से, चाड से और सूडान से भी घिरा हुआ है। हल्की सी सीमा टच करता है ये सूडान से। इसके बाद बात करते हैं केंद्रीय इथोपिया से। इथोपिया आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका का ही देश है जो कि आपका सोमालिया से, जिबूती से और इरिट्रिया से और केन्या से सीमा साझा करता है। दक्षिणी सूडान से भी और सूडान से भी सीमा साझा करता है। इसके बाद दक्षिणी सूडान के बारे में बात करते हैं। दक्षिणी सूडान भी आपका यहाँ पर स्थल अवरुद्ध देश है। किसका? अफ्रीका महाद्वीप का। चलिए बात करते हैं दक्षिण अमेरिका में कुल कुछ प्रमुख, उत्तरी अमेरिका में कोई स्थल अवरुद्ध देश नहीं है और आपका उत्तरी अफ्रीका में और अर्जेंटीना वो सॉरी अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में तो बात करनी नहीं है। चलिए बात करते हैं दक्षिण अमेरिका के बारे में। दक्षिण अमेरिका में सिर्फ और सिर्फ दो देश हैं जो स्थल अवरुद्ध देश हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला जो आता है बोलिविया। बोलिविया जो है स्थल अवरुद्ध देश है, यहाँ पर ब्राजील से घिरा हुआ है, पराग्वे से सीमा साझा करता है, अर्जेंटीना से, चिली से और पेरू से घिरा हुआ देश है। इसके बाद दूसरा जो देश है उसको हम कहते हैं पराग्वे। पराग्वे जो है इसकी राजधानी बात अगर करें तो असु असुसियन है। बोलिविया की राजधानी की बात करें तो ला पाज राजधानी है, ठीक है। चलिए, तो किन किन देशों से घिरा हुआ है पराग्वे? ब्राजील से और यहाँ पर अर्जेंटीना से और बोलिविया से राजधानी बोलिविया से ये क्या करता है, सीमा साझा करता है, ठीक है। तो ये हो गए आपके स्थल अवरुद्ध देशों के बारे में जो भी जानकारी थी, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताया। लाओस वाले जैसे देश हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए साथियों, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है आपको ये जो वीडियो हुए हैं वो पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसी तरह से आनंद लेते रहें। और आप लोगों को थोड़ी सी बात फिर से कहना चाहूँगा कि आप इस वीडियो का पूरा आनंद लेना चाहते हैं तो आप नोटबुक में नोट करना न भूलें, बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर आप नहीं बनाएंगे नोट तो आपको पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। तो चलिए इसी के साथ विदा लेते हैं, अगली वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।